Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गए हैं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। आपने अक्सर सुना होगा कि बच्चों को सर में जू पड़ जाना, जब हम स्कूल जाते थे तो आपस में ट्रांसफ़र हो जाते थे जुएं, और किसी किसी को बॉडी में भी जू पड़ने की शिकायत रहती है। क्या आपने लेकिन ये सुना है कि आपके जो प्राइवेट पार्ट वाला एरिया है, आपके जेनाइटल एरिया है, आपके जो प्यूबिक हेयर हैं, वहाँ भी आपको जू पड़ सकती है? जी हाँ, ये सच है बिल्कुल। सुनने में ये फ़नी लग रहा होगा कुछ लोगों को, लेकिन जिसको होता है वही ये प्रॉब्लम जानता है, और ये प्रॉब्लम आपके साथ ना हो इसलिए मैं अवेयरनेस के लिए ये वीडियो बना रही हूँ। ये क्यों होता है, क्या इसके सिम्टम है, अगर आपको हो जाए तो क्या इसका ट्रीटमेंट है, सब कुछ मैं बताऊँगी इस वीडियो में। एंड तक ज़रूर देखना और पसंद आए तो लाइक करना है, शेयर कीजिए इसे आगे और लोगों के साथ में ताकि उनको भी अवेयरनेस रहे। और मेरे चैनल पे बने रहने के लिए सब्सक्राइब करना है बहुत ज़रूरी, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाएंगे तो मेरी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे। आइए शुरू करते हैं, let's get started. So normally जो जूं होती है या इंग्लिश में lice इसे कहते हैं, ये छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो कि गंदगी की वजह से हमारे सर में पड़ जाते हैं या इन्फेक्शन की वजह से पड़ जाते हैं और आपस में ये ट्रांसफ़र भी हो जाते हैं। लेकिन ये जो pubic lice होते हैं या इसको crabs भी कहते हैं, ये जो हैं ये आपके प्यूबिक एरिया में होते हैं और ये नॉर्मल जो सर में होने वाला जू है या बॉडी में होने वाला जू है उससे थोड़ा अलग होता है, क्योंकि साइज़ में काफ़ी छोटा होता है। ये एक से डेढ़ मिलीमीटर के साइज़ का होता है, इतना छोटा, और ये छोटे-छोटे crabs के जैसे दिखते हैं, इसीलिए आम भाषा में इस प्रॉब्लम को crabs भी कहा जाता है। ये आपके शरीर से चिपक के, आपकी स्किन से चिपक के आपका खून चूसते हैं, बालों के अंदर दिखते नहीं हैं और शरीर से चिपक जाते हैं और खून चूसते रहते हैं आपका। आपको बहुत सीवियर लेवल की इचिंग जैसी फील होती है और जहाँ पे ये आपको काटते हैं वहाँ पे आपको हो सकता है कि बहुत आपके अगर ज़्यादा टाइम के लिए चिपक के आपका खून चूस ही रहे हैं, आपने उसका कुछ इलाज नहीं किया है, तो वहाँ पे आपको निशान जैसे भी पड़ जाएँ। अब बात करते हैं कि ये क्यों होते हैं, क्या कारण है इसका। पहला तो ये कि अगर आपने किसी इन्फेक्टेड इंसान के साथ कोई भी सेक्सुअल एक्टिविटी की है तो आपको ये हो सकता है ट्रांसफ़र हो जाए, जैसे कि उसके जेनाइटल एरिया से आपके जेनाइटल एरिया में ट्रांसफ़र हो गए। अगर आपने ओरल एक्टिविटी करी है तो ये भी होता है कि आपके आईब्रोज़ में या आई लैशेज़ में ये ट्रांसफ़र हो जाए और यहाँ पे भी ओरल एक्टिविटी की वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर आप खुद अपनी साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हो और बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे आप अनहाइजीनिक तरीके से रहते हो तो भी आपको खुद से ये lice जो है वो हो सकते हैं। नेक्स्ट रीज़न ये कि अगर आप किसी इन्फेक्टेड इंसान के साथ अपने अंडरगारमेंट शेयर करते हो, कपड़े शेयर करते हो, ब्लैंकेट्स हो गया या बेडशीट हो गई या टॉवल हो गई, ऐसी चीज़ें अगर आप शेयर करते हो किसी ऐसे इंसान के साथ जिसको पहले से ये प्रॉब्लम है तो भी आपको ये ट्रांसफ़र हो सकता है।
अब बात करते हैं इसके सिम्टम्स क्या हैं, आपको कब पता चलेगा कि आपको ये प्रॉब्लम हो गई है। जैसा मैंने पहले मेंशन किया, आपको बहुत ज़्यादा सिवियर लेवल की इचिंग होती है, आपको बहुत ज़्यादा खुजली करने का मन होता है और हो सकता है आप उस एरिया में खुजली करो भी और उस खुजली की वजह से आपको बहुत ज़्यादा वहाँ निशान पड़ जाए, आपका वो एरिया थोड़ा सा you know rashes वाला हो जाए, कटफट जाए और वहाँ पे हो सकता है उसकी वजह से आपको और ज़्यादा इन्फेक्शन भी बढ़ जाए। कुछ केसेस में ये भी होता है कि एक ही जगह पे अगर lice आपका खून चूसे जा रही है तो वहाँ पे आपको डिस्कलरेशन हो जाए स्किन में और आपको नीले नीले से निशान देखने को मिले, ज़्यादा वहाँ से खून अगर चूसा जाए तो। तो ये कुछ निशानियाँ हैं कि आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। अब आते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या करें। तो देखिए, मेडिकल स्टोर पे इसको ख़त्म करने के लोशन, क्रीम वगैरह मिल जाएंगे जिसे आप ख़रीद के लगा सकते हैं, जिससे कि ये जो lice हैं, ये जो जूँ हैं, ये मर जाएंगे और ये जो अंडे देते रहते हैं, पनपते रहते हैं, अपनी आबादी बढ़ाते रहते हैं, वो जो अंडे अगर उसने दिए होंगे वो भी इससे मिट जाएंगे। तो आप घर पे ही इसका इलाज कर सकते हो, खुद से इसे ख़त्म कर सकते हो। अगर इस चीज़ से आपको फ़ायदा ना मिले, ये क्रीम या लोशन लगाने से आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो आप ज़्यादा वेट ना करें। दो तीन दिन में अगर फ़र्क ना लगे तो डॉक्टर के पास चले जाएं, वहाँ उन्हें दिखा लें। इसके अलावा अगर आप प्रेग्नेंट हैं या बहुत टाइम से आपका ये चल रहा था ये इन्फेक्शन और इन्फेक्शन ख़त्म हो गया लेकिन आपने बहुत ज़्यादा वहाँ खुजाया वगैरह, उसकी वजह से अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है या निशान पड़ गए हैं बॉडी पे वहाँ पे, तो भी आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं उसके लिए। तो ये थी वीडियो रिगार्डिंग प्यूबिक एरिया में पड़ने वाले जुएं, pubic lice, crabs के बारे में। और अक्सर ये वाली प्रॉब्लम्स उन लोगों को ज़्यादा फेस करने को मिलती है, पहला तो जो अनहाइजीनिक रहते हैं और दूसरा जो मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स अपने रखते हैं और उनको अपने सेक्स पार्टनर्स के बारे में पता ही नहीं होता कि उनकी लाइफस्टाइल क्या है, और अक्सर ऐसे में एसटीआई और एसटीडी ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा केयरफुल रहिए, अपना ध्यान रखिए, सेफ रहिए और चीज़ों के बारे में अवेयरनेस रखिए। आज की वीडियो के लिए था इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बने रहिएगा मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करके। Bye bye, take care.